तो भाई यहां खड़ी हुई है अपनी ट्राइंफ स्पीड 400 एंड इसको मैंने चला लिया है कितना वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार 996 लगबग 1000 किलोमेटर मैंने बाई को चला लिया है एंड 1000 किलोमेटर चलाने के बाद ही हमें पता चल पाता है कि बाई के अंदर क्या चीज अच्छी है एंड क्या चीज हमें थोड़ी सी कमी फिल करवारी है बाई के अंदर कि ये चीज शायद थोड़ी सी ज़्यादा बैटर हो सकती थी इस बाई के तो सबसे पहले मैं सिरफ जो 2-4 नेगिटिव चीजे मुझे लगी है उन चीजों के ब कहा हुआ हुँता है तो आपधास में टच करते हैं वह चीज मुझे इरिटेट करती है वह जदा तो यह चीज सायग थोड़ी और चीजा किया जाता या इस तो थोड़ा पीचे किया जाता थोड़ा इस तरीक Face किया जाता है या यह चीज पर सभारा करें अन दो धोरNow कि मै오 कोई भी भाई अगर पिलियन के साथ राइडी करता होगा तो उसको यह चीज पर एसान जरूर करेगी मतलब यार पैर टच होंगे अगर हम स्यूज वगारा बूट वगारा पैन के रखते हैं तो फिर भाई पीछे टच होता रहता है फिर वो चीज हमें इरिटेट कर देती है पर वाला भी नीचे वाला भी दोनों खुल गया था एंड यह खुल के गिर गई थी तो यार सर्विस वालों को इस चीज पर थोड़ा सा ध्यान देना चीए कि यार कोई चीज लूज हो रखिये तो इसको थोड़ा टाइट करके दिया जाए है अब ही 100 किलोमेटर पहले मैं तो यार ऐसा नहीं होना चीए यार थोड़ा सा ध्यान देना चीए यार सर्विस वालों को एक और चीज फिलाल मैं बाईक को रैड़ के लेकर आ रहा हूं फिलाल भी बाईक गरम वरक ही है तो एक चीज मुझे अभी परस्नली बाईक के अंदर फील हो रही है कि जिस इसाब की बाईक के अंदर पावर है मझनलब एक लगबग चालिस पियस की जो पावर है उस हिसाब से ये पावर प्रोड्यूस नहीं गरती है मझनलब इतना प्रोवाइड नहीं गरपा रही है बाईक की हाँ 40 पियस की पावर है अलांकि हम खीचते हैं बाईक को तो 130-140 तक चली जाती है बाईक लेकिन यार कि इस बाइक के अंदर मुझे कमी क्या देखने को मिली है, तो कमी फिलाल तक भाई इन दो चीजों के लावा मुझे कुछ खास मिली नहीं है, एक हाँ इंजन हीटिंग वाला मैं आपको बता दू कि अगर हम सोट राइड करते हैं, मतलब सिटी के अंदर गूंते हैं इदर से तो यार बहुत जल्दी इंजन गरम हो जाता है, वो हमें फील भी होता है, अपने पैरों को भी काफी गरम कर देगा, यहां तक भी मैं खड़ा हूँ, तो इस जगह भी मैं हाथ लेकर आ रहा हूँ, तो भी मुझे गरम फील हो रहा है, क्यूंकि मैंने अभी इसको सिटी में राइड किया था थोड़ा, सिटी से ही गोम के आया हूँ, उमें 25 किलोमेटर के आसपास, तो यह भाई सभी बाइक में होता है, जो भी 300-300 सिसी से उपर की जो भी बाइक होती है, उनके अंदर यह प्रोब्लम आती है, कि अगर हम सिटी में 100 राइड कर रहे हैं, तो बाइक राइड करते हैं, तब इतनी प्रोब्लम का सामना में नहीं करना पड़ता है, अब कर रहे हैं, बाइक के पोजिटिव पोइंट्स के बारे में बाद, तो बाइक अंदर जो टायर दिये गए हैं, अपोलो एलफा है, जिनकी क्वालिटी यार काफी बढ़िया है, मुझे बह उसके बाइक के अंदर बहुत अची दी गई है, उसके अलाव बाइक की जो ओरोल बिल्ट क्वालिटी में किसी परकार की कमी, अभी तक देखने को नहीं मिली है, सिरफ 1000 किलोमेटर चलाए, 1000 किलोमेटर के एक्सपिरियंस के आदार भी, मैं ये चीज आप लोगों को बता र कि यारि जो मिटर दिया गया है और ये जो डिजिटल मिटर दिया गया है इसके अंमिदर एक विज्चस्टम यार् यह जो जो भी सिस्टम ए है यह बिलकुल सही सो नहीं करता है ना तो इसका distance to empty size हो करता है ना कुछ और थोड़ा फील वाली बात नहीं है इसके अंदर वो चीज कि हाँ ये सब चीजे हमें function दिये गए हैं इसके अंदर लेकिन वो proper तरीके से काम नहीं करते हैं वो गलत सो करते हैं most of time तो उसके उपर भरोसा थोड़ा कमी करना बाकी overall जो बाई के बाई बहुत बढ़ी है और कुछ बाई मुझे कह रहे थे साड़ी गार्ड को अटा दो लुक अच्छा है का तो मैंने साड़ी गार्ड को अटा दिया अभी आप इसका लुक देख लोए वर कैसी लग रही है आप लोगों को मुझे तो अच्छी लग रही है भाई साड़ आप लोगों को भी अच्छी लग दी होगे आप लोगों ने कहा था हटा दो तो भाई हमने अटा दिया रही बात वाईजर की वह भी आया नहीं है मार्केट में तो वह आ जायेगा तब हम वह भी लगा देंगे उसके अलावा भाई बाई बाई बहुत ही जादा बड़ी है मुझे बहुत जादा अच्छी लगी है जो एक दो नेगेटिव पॉइंट थे वो बता ना साए मैंने जरूरी समझा इसलिए मैंने वो चीज़ आप लोगों को बता दी है आप लोगों को अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर लेना अपने भाई की चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत बूलना चलिए मिलते अगली वीडियो में तो तक के लिए बाई बाई टाटा